नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोकप्रिय यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Sunil Jaswal Bibliophile. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश टेट को किस तरह से क्वालिफाई किया जाए। दोस्तों, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो टेट की तैयारी करते हैं और दोस्तों होता क्या है कि उनका एक या दो नंबर से टेट पास नहीं हो पाता है। लेकिन इस वीडियो में हम लोग आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी बताएंगे जिससे कि आपका हंड्रेड परसेंट टेट जो है पास हो जाएगा। अगर आप लोग इन चीज़ों को फॉलो कर लेते हैं तो इस बार नवंबर दो हज़ार चौबीस में आपका टेट पास हो जाएगा। दोस्तों, अभी आपके पास एक दो मंथ बचे हुए हैं, अगर आप लोग तैयारी अच्छे तरीके से करते हैं तो आपका टेट जो वह पास हो जाएगा। टेट को किस तरह से पास करना है इसके बारे में कुछ पैटर्न हम लोग यहाँ पे फॉलो करेंगे। सबसे पहले दोस्तों, टेट को पास करने के लिए एग्जाम का पैटर्न और सिलेबस को देखना पड़ेगा। सबसे पहले चेक करें कि एग्जाम का पैटर्न क्या है और इसमें क्या सिलेबस दिया गया है, कौन सा विषय, कौन सा सब्जेक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किस विषय से कहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, यहां पे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो चीजों को बिना देखे हुए टेट को तैयार उस तरह से नहीं करते हैं और सीधा एग्जाम के समय में जाके लास्ट के छः या सात दिन पढ़ते हैं और फिर टेट देते हैं, जिसके बाद उनका टेट जो है क्वालिफाई नहीं हो पाता है। इन सभी चीज़ों को दोस्तों आपने अच्छी तरीके से विश्लेषण करना है और आपने देखना है कि कौन सा सब्जेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट है, कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और उसे आपने या तो नोटबुक में या डायरी में या अगर आप लोग के पास कुछ ऑनलाइन ऐसे नोट पैड है जिसमें आप लोग अपने जो आपका जो जो भी आपने विश्लेषण किया है उसको आप लोग वहां पे लिख सकते हैं। कमजोर सब्जेक्ट के ऊपर आपने दोस्तों अच्छे तरीके से पकड़ बनानी है। अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं कि टेट का जो पेपर है उसमें किस तरह से जो वो पैटर्न रहता है। दोस्तों, इसमें 150 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें कि 30 क्वेश्चन आपके सीडीपी के और 30 क्वेश्चंस आपके इंग्लिश के और 30 क्वेश्चंस आपके जीके के रहते हैं और 60 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट रिलेटेड रहते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो सीडीपी के क्वेश्चन है इसमें ध्यान देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इंग्लिश के आपके 30 क्वेश्चन होते हैं, जीके के जिसमें कि हिमाचल प्रदेश का करंट अफेयर होता है, इन्वायरमेंटल होता है, और 60 क्वेश्चन अगर आप लोग आर्ट्स से हैं दोस्तों तो आपका सोशल साइंस जिसमें कि 60 क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और दोस्तों, जब आप लोग 60 क्वेश्चंस पे कमांड कर लेते हैं, इसके बाद अगर आप लोग थर्टी क्वेश्चन सीडीपी पे भी कमांड कर लेते हैं तो 90 क्वेश्चन बन जाते हैं। और 90 क्वेश्चंस के बाद दोस्तों आप लोगों को आ, बाकी चीज़ों पे भी ध्यान देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप लोग दो चीज़ें तैयार कर लें तो आपका जो टेट पास हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। आपको हर चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से तैयार करना पड़ेगा। और दोस्तों, इसमें ढाई घंटे मिलते हैं आप लोगों को, 150 के 150 मिनट मिलते हैं, एक क्वेश्चन को एक मिनट ही मिलता है। तो इस तरह से आपने खुद भी जाके इंटरनेट से या फिर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से भी देखना है कि किस तरह से पेपर आता है। तो पहला जो आपके पास जो पहली जो आप जब आप तैयारी करने जाओगे तो सबसे पहले एग्जाम का पैटर्न देखना है और सिलेबस देखना है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कि आपने जब इन चीज़ों को देख लिया तो उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने अच्छी रिसोर्सेज को देखना है कि कौन सी किताबें अच्छी हैं, कौन सी किताबें एक्सपर्ट्स के द्वारा बताई गई हैं, किन किताबों का आपने चयन करना है, कौन सी किताबें आपके बेसिक कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से तैयार करती हैं, कैसे आपने ऑनलाइन तैयारी करनी है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं वो बार बार अपनी किताबों को चेंज करते रहते हैं और जिस किसी ने भी जो भी किताब रिकमेंड की जा की करते हैं दोस्तों तो वो उस किताब को ले आते हैं जिससे कि उनका बेसिक जो अच्छे तरीके से क्लियर नहीं हो पाता है। आप लोगों ने क्या करना है कि आपने एक पेज लेना है दोस्तों, या फिर आपने एक डायरी में जो भी आपके रिसोर्सेज हैं, जो भी जिन भी किताबों को आपने चयन किया है, जिन भी स्टैंडर्ड किताबों को आपने चयन किया है दोस्तों, उन किताबों की लिस्ट और उन किताबों का नाम राइटर बिल्कुल अच्छे तरीके से लिख लेना है। कैसे लिखना है मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। फॉर एग्जांपल, जैसे आपने एच पी जी के की किताब ली है दोस्तों, और एच पी जी के की किताब आपने आकाश पब्लिकेशन के लिए है, तो यहाँ पे आपने इस किताब को ही मल्टीपल टाइम रिवाइज करना है और देखना है कि यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं या फिर नहीं बनते हैं। आप एक या दो रिसोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं, इससे ज़्यादा रिसोर्सेज को फॉलो नहीं करना है। और एक या दो टीचर को आप लोग ऑनलाइन जो है वो दोस्तों उन पे आप लोग ध्यान दे सकते हैं। बार बार टीचर को चेंज करना भी अच्छा नहीं रहता है। इस तरह से दोस्तों आपके यहाँ पे सब्जेक्ट होंगे और सब्जेक्ट का नाम होगा और आपने उसे कितनी टाइम रिवाइज किया है ये भी आप लोगों ने यहाँ पे नोट करना है। तो आपके जो ऑनलाइन रिसोर्सेज हैं या फिर आपके पास जो किताबें हैं इनको आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से देखना है, बार बार इनको चेंज नहीं करना है। अब बात करते हैं दोस्तों जो आपके पास नेक्स्ट चीज़ें रहती है, पुराने प्रश्न पत्रों को भी आप लोगों ने हल करना है। दोस्तों जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, हो जाते हैं दोस्तों। उसमें आपको पता चल जाता है कि आपने क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। पुराने प्रश्न पत्र ही आपको रोड मैप तैयार करके देंगे कि कितना सिलेबस जो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, कितना सिलेबस आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला है। जब आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पढ़ेंगे तो आपको स्पेसिफिक टॉपिक मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिल जाएंगे, जिसमें कि आप लोग दोस्तों आपका फोकस भी बना रहेगा और कम समय में आप लोग टेट को पास कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट दोस्तों, यहाँ पे समय प्रबंधन की बात करते हैं दोस्तों, टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं और आपने अच्छे तरीके से प्लानिंग भी करनी है। आपने देखना है कि आपका कौन सा सब्जेक्ट जो है वो वीक है, किस सब्जेक्ट पे आप लोगों की कमांड कम है, कौन से सब्जेक्ट को आप लोगों को ज़्यादा टाइम देना है, किस सब्जेक्ट को आपको कम टाइम देना है, कब आप लोगों ने किस सब्जेक्ट को कितना रिवाइज करना है। टाइम मैनेजमेंट दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है और रेगुलर बेसिस पे जब आप लोग टाइम मैनेजमेंट करते हैं, खुद को ऑर्गेनाइज करते हैं, प्लानिंग के साथ चलते हैं, तो आपका टेट हमेशा ही पास होगा। और ये यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। दोस्तों आगे बात करते हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो सिर्फ पढ़ते ही जाते हैं, पढ़ते ही जाते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ रिवीजन और नोट्स। दोस्तों आप लोगों ने क्या करना है, रिवीजन भी आप लोगों ने करने है, क्योंकि रिवीजन आपकी सफलता में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। जो बच्चा रिवाइज नहीं करेगा, पेपर में जाके जब उनको चार ऑप्शन मिलेंगे वो कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए जब आप रिवीजन करेंगे तो इसमें आपको फायदा ये होगा कि आप ऑप्शंस को सही तरीके से टिक कर पाएंगे, आपके अंदर आत्मविश्वास होगा और आत्मविश्वास ही दोस्तों आपको सफलता दिलाएगा। आप जितनी ज़्यादा रिवीजन करेंगे उस विषय पे आपकी उतनी ही ज़्यादा पकड़ बन जाएगी। और रिवीजन कब कब करनी है इसका भी आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपने एक बार रिवाइज कर दिया और आपका उस विषय पे कमांड हो जाएगी। आपको मल्टीपल टाइम रिवाइज करना पड़ेगा। किताबों से आपको शॉर्ट नोट्स बनाने पड़ेंगे। क्यों बनाने पड़ेंगे दोस्तों? अभी इस समय आप लोगों को नोट्स बनाना अच्छा नहीं लग रहा होगा, लेकिन दोस्तों जब लास्ट के 10 या 15 दिन बचे जाते हैं तो उस समय नोट्स को रिवाइज करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उस समय आप फुल किताब को पढ़ना आपके लिए डिफिकल्ट होता है, क्योंकि 10 या 15 दिन में आप लोग पूरा सिलेबस जो किताबों में दिया गया होता है उसे आप रिवाइज नहीं कर सकते हैं। उस समय जो आपने शॉर्ट नोट्स बनाए होते हैं दोस्तों तो वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। अंतिम समय में आपको अच्छे से तैयारी कर सकें इसके लिए भी शॉर्ट नोट्स का होना बहुत ज़्यादा जरूरी है दोस्तों। और अब बात करते हैं दोस्तों, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है मैं यहाँ पे आपको बताने जा रहा हूँ, खुद पे विश्वास रखें। दोस्तों जब आपको खुद पे बिलीव होगा, खुद पे विश्वास होगा, तभी दूसरे लोग आपके ऊपर विश्वास कर पाएंगे। और जब आपके ऊपर खुद पे विश्वास होगा तो सही ऑप्शंस पे ऑटोमेटिकली टिक लग जाएगी। अदरवाइज दोस्तों अगर आपको खुद पे विश्वास नहीं है, आपने जो पढ़ा है वो भी आपको भूल जाएगा। और आत्मविश्वास की कमी के कारण, खुद पे विश्वास की कमी के कारण टेट पास नहीं होते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण ये भी रहा है दोस्तों कि बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिनको खुद पे विश्वास नहीं होता है और वो 2 या 3 नंबर से टेट पास नहीं कर पाते हैं। तो सबसे पहले खुद पे विश्वास रखना है। खुद पे विश्वास इस तरह से रखना है कि आपके अंदर कुछ ना कुछ स्पेशल है और ये जो टेट है ये आपसे बड़ा नहीं है। आप टेट के लिए जितनी मेहनत कर रहे हैं वो सफिशिएंट है। और दोस्तों आपको खुद पे विश्वास ये भी रखना है कि आपने जो भी पढ़ा है वो अच्छे तरीके से पढ़ा है और दोस्तों सही तरीके से सही चीज़ों को सही टाइम पे करना ही दोस्तों आपके आत्मविश्वास को जगाएगा। और खुद को मोटिवेट भी रखना है। इस समय डिस्ट्रैक्शंस का काफ़ी ज़्यादा रोल रहता है दोस्तों, सोशल मीडिया के डिस्ट्रैक्शंस हो या फिर आपके आसपास के डिस्ट्रैक्शंस हो, दोस्तों खुद को मोटिवेट रखना, लक्ष्य के प्रति अपने आप को बनाए रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। दोस्तों खुद को मोटिवेट रखने के लिए आप सेल्फ हेल्प किताबों का सहारा ले सकते हैं या फिर अच्छे मोटिवेशनल स्पीकरों को सुन सकते हैं या फिर उन एक्सपर्ट्स लोगों को सुन सकते हैं जो उस एग्जाम की तैयारी करवाते हैं। जब आप उनके साथ जुड़ जाते हैं दोस्तों तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होता है। आप दोस्तों लैक ऑफ मोटिवेशंस की वजह से ही हम लोग कुछ दिन पढ़ाई करने के बाद छोड़ देते हैं। दोस्तों ये जो आपकी मोटिवेशन है ये आंतरिक तौर पर आनी चाहिए, बाहरी तौर पर जो दोस्तों मोटिवेशन मिलती है वो कुछ समय के बाद खत्म हो जाती है। इसलिए आप लोगों को खुद को मोटिवेट करना है, खुद पे विश्वास रखना है। दोस्तों आगे बात करते हैं हम लोग मॉक टेस्ट। दोस्तों मॉक टेस्ट दें। जब आप लोगों ने इन सभी स्टेप को फॉलो कर लिया है तो लास्ट में आप लोगों को मॉक टेस्ट देने चाहिए। मॉक टेस्ट से आपको पता चलता है कि आपकी किस सब्जेक्ट पे कितनी पकड़ है और किस सब्जेक्ट पे आप लोगों ने कितना काम किया है और अभी अगर उस सब्जेक्ट में आपकी कमांड नहीं बनी है तो आपको कितना समय देना चाहिए। ये सारे दोस्तों जो भी चीज़ें होती हैं ये आप लोगों को मॉक टेस्ट से ही पता चलता है। और जब आप मॉक टेस्ट देते हैं तो इसमें आप जो एग्जाम होता है उससे आप रूबरू हो जाते हैं और जब आप फाइनल एग्जाम देते हैं तो आपको किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी नहीं आती है। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे मॉक टेस्ट भी अपने आप में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो सिर्फ किताबों को पढ़ते हैं, लेकिन वो जब मॉक टेस्ट नहीं देते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं करते हैं, जिसकी वजह से उनका थ्योरेटिकल सेक्शन तो पूरा हो जाता है, लेकिन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का जो सेक्शन होता है दोस्तों वो अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से उनका टेस्ट, टेस्ट जो है पास नहीं हो पाता है। लेकिन जब आप लोग इन सातों स्टेप्स को फॉलो करेंगे आपका हंड्रेड परसेंट टेट जो है पास होगा। दोस्तों इस तरह से अगर आप लोग चाहते हैं कि इस चैनल पर भी आपको गाइड किया जाए और आपको मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाए, अच्छे अच्छे वीडियो प्रोवाइड करवाया जाए जो आपके टेट के लिए उपयोगी हो, तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप लोगों ने मुझे इतना समय दिया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दिल से।